दोस्तों, मैं डॉक्टर राजेश भट्ट, मैं एक साइकोलॉजिस्ट हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस के संक्रमण के चलते एक सकारात्मक चीज हमें देखने को मिली है कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोगों के बीच एकजुटता, परोपकार, दयालुता, मानवता और सहानुभूति की भावना बढ़ी है। फलस्वरूप लोग एक दूसरे को मदद देने के लिए आगे आ रहे हैं। लोग जरूरतमंदों को भोजन, अनाज, मास्क, सैनिटाइजर और दवा भी मुहैया करा रहे हैं। कोरोना वायरस के कारण हुए लॉकडाउन यानी कि आंशिक कर्फ्यू जिसे हम कह सकते हैं और क्वारंटाइन यानी कि इसको हिंदी में संगरोध या इसे हम बहुत सिंपल भाषा में अगर कहें तो एकांतवास कह सकते हैं, के कारण वर्तमान समय में लगभग सभी लोग कम या ज्यादा मात्रा में एक जैसी मानसिक स्थिति से गुजर रहे हैं। इसीलिए मानसिक स्वास्थ्य के ऊपर ध्यान देना बेहद जरूरी है। लोग ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जिसकी उन्होंने पहले कभी कल्पना नहीं की थी। इसीलिए लोग मानसिक रूप से इतने दिनों के लिए घर पर रहने के लिए तैयार नहीं थे। जिस हिसाब से चाइना और दूसरे देशों में पुनः संक्रमण यानी कि रीइंफेक्शन के केस आ रहे हैं, उन्हें देखते हुए ऐसा लगता है कि सरकार द्वारा भारत में भी लॉकडाउन का समय बढ़ाया जा सकता है। लॉकडाउन का समय बढ़ाना अभी वर्तमान स्थिति की जरूरत भी लगती है। यदि भारत सरकार लॉकडाउन के पीरियड को नहीं बढ़ाती है तो भी हमें अपनी तरफ से स्वैच्छिक रूप से अपने आप को कुछ और समय के लिए लॉकडाउन में रहने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। इसका मतलब यह हुआ, जब तक किसी काम की अत्यधिक आवश्यकता ना हो तब तक घर से बाहर निकला ना जाए। ऐसा करने के लिए हमें खुद को मानसिक तौर पर तैयार रखने की जरूरत है। ऐसे समय में जो लोग पहले से ही शराब या नशीले पदार्थों का सेवन अधिक करते थे, उनके लिए नशे से बाहर आने का यह एक सुनहरा मौका हो सकता है। थोड़ी सी इच्छा शक्ति दिखाकर वो नशा मुक्ति की तरफ अपने कदम बढ़ा सकते हैं। उनके लिए इस लॉकडाउन के समय पर शराब या नशीले पदार्थों का उपलब्ध न होने के कारण उनके अंदर वापसी के लक्षण यानी कि विड्रॉल सिम्टम्स आ सकते हैं, जिस कारण से उनमें चिड़चिड़ापन, सांस लेने में दिक्कत, अत्यधिक क्रोध, नींद न आना, बेचैनी, घबराहट, हाथ पैरों का कांपना आदि लक्षण देखे जा सकते हैं। वो इस समय अधिक से अधिक पानी पिएं और परिवार के साथ समय बिताएं। परिवार के सदस्य ऐसे लोगों के साथ सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार यानी कि एम्पैथी का भाव रखें। वहीं जो लोग शराब का सेवन कम करते हैं और यदि उनके घर में शराब पर्याप्त मात्रा में अगर अभी उपलब्ध है तो वह अधिक मात्रा में शराब पी सकते हैं। इसीलिए अपनी आदतों पर नियंत्रण करना जरूरी है, क्योंकि लंबे समय में शराब का सेवन मानसिक और शारीरिक दोनों तरीके से शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है।
जिन लोगों को सिगरेट पीने की आदत है, वह अपने बच्चों के सामने या परिवार के सदस्यों के साथ सिगरेट ना पिए, क्योंकि पैसिव स्मोकिंग यानी कि जब आप धुआँ छोड़ेंगे तो वो धुआँ आपके परिवार के सदस्य अपने शरीर के अंदर ग्रहण कर सकते हैं। इसको पैसिव स्मोकिंग बोलते हैं। इसके द्वारा आप अपने बच्चों और परिवार के सदस्यों के लिए ज़्यादा नुकसान पैदा कर सकते हैं। बच्चे आपको सिगरेट पीता हुआ देखकर आपको रोल मॉडल बनाकर भविष्य में खुद भी स्मोकिंग शुरू कर सकते हैं। जिन लोगों को ऑफ़िस या कार्यस्थल में लगातार काम करने की आदत थी, वे अब अपने घरों की चार दीवारी में बंद हैं और इस खालीपन की स्थिति में उनके अचेतन मन में पहले से मौजूद अंतर्द्वंद यानी कि कॉन्फ्लिक्ट्स, कुंठाएँ, दमित इच्छाएँ निकलकर बाहर आ सकती हैं, जिससे पति पत्नी के बीच में या घर के अन्य सदस्यों के बीच तनाव और मनमुटाव बढ़ सकता है। अतः अपने दिमाग में उठने वाले नकारात्मक विचारों के लिए सजग रहें और ऐसे विचारों को केवल विचार के रूप में देखें, न कि फैक्ट्स या वास्तविकता के तौर पर। क्योंकि कला पैदा करने वाले ये वही विचार हैं जिन पर आप संभवतः पहले से कई बार आपस में झगड़ चुके हैं। जिन घरों में पहले से ही पारिवारिक कलह और घरेलू हिंसा रही है, वहाँ पर यह समस्या और अधिक बढ़ सकती है। इसीलिए ज़रूरी है कि घरेलू हिंसा होने की स्थिति पर पुलिस हेल्पलाइन में संपर्क करें या अपने काउंसलर से तुरंत बात करें। जो लोग क्वारंटाइन में रह रहे हैं, उनमें से कई लोगों के मानसिक स्वास्थ्य में प्रतिकूल या नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, जिसे संज्ञान में लिया जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वारंटाइन में जाने पर अकेलेपन के कारण दिमाग में नकारात्मक भाव और विचार बढ़ सकते हैं, जिनके संभवतः कारण सामाजिक भेदभाव, सामाजिक कलंक जिसे हम स्टिग्मा बोलते हैं, अकेलापन, निराशा, डिप्रेशन, कुछ न कर पाने की कुंठा और मृत्यु को लेकर डर हो सकते हैं। क्वारंटाइन के समय में यदि किसी के मन में सुसाइड या आत्महत्या के विचार आए तो तुरंत अपने परिवार वालों को सूचित करें ताकि वो मेडिकल सहायता ले सकें और डॉक्टर और काउंसलर से बात कर सकें। परिवार के सदस्य इस बात का ध्यान रखें कि यदि घर में कोई सदस्य मर जाने की बात करता है या कहता है कि मेरे मन में बार बार मरने का ख्याल आता है, तो उसकी बातों को गंभीरता से लें और मनोचिकित्सक से तुरंत संपर्क करें। देश के हर राज्य ने स्वास्थ्य सेवाओं के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी की है, उनसे तुरंत कॉल करके संपर्क लें और परामर्श लें। हमारे चारों तरफ़ जिस प्रकार से अफवाह फैल रही है, उससे ना चाहते हुए भी हमारा मस्तिष्क प्रभावित हो रहा है। लोग जानकारी लेने के लिए बार बार सोशल मीडिया का सहारा ले रहे हैं, किंतु उन्हें यह पता नहीं कि सोशल मीडिया में आने वाली जानकारियाँ अधिकतर अफवाहों के तौर पर सामने आती हैं, क्योंकि इस भय के माहौल में कुछ शरारती तत्व अपना व्यक्तिगत एजेंडा चलाने के लिए तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत कर उन्हें सनसनी पैदा करने वाला बना देते हैं। अतः मीडिया के हाथ का खिलौना न बने। सटीक सूचना के लिए सरकारी न्यूज़ चैनल या ऑल इंडिया रेडियो का इस्तेमाल करें।
इस समय हमारा सबसे अधिक ध्यान इस चीज में होना चाहिए कि हम अपने मन को सीमित संसाधनों के साथ घर की चार दीवारी में कैसे शांत रखें। यानी कि इस समय हमें अपने जीवन के लिए जीवन कौशलों यानी कि लाइफ स्किल्स को विकसित करने की जरूरत है। हमारे दिमाग में अधिकतर विचार ऑटोमेटिक मोड पे चलते हैं, यानी कि विचार बिना हमारी इच्छा के हमारे दिमाग में आते जाते रहते हैं। यदि हम इन पर ध्यान देते हैं और गंभीरता से लेते हैं तो यह विचार हम पर प्रभाव डालना शुरू कर देते हैं। इसीलिए दिमाग में आने वाले नकारात्मक विचारों को दिमाग में खुद से ही पैदा होने वाली एक कहानी के तौर पर लें और जब यह विचार आपके मन में आए तो खुद से यह कहने की आदत डालें कि यह डरावनी कहानी जो मेरे दिमाग में चल रही है यह सच नहीं है, ये अपने आप दिमाग में पैदा हो रही है। यदि आपका दिमाग आपको यह दिखाता है कि आप बीमार होने वाले हैं तो ऐसे विचारों को भी केवल मन की कल्पना के तौर पर देखें, न कि वास्तविकता के तौर पर। मन को शांत करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप जब चिंता या घबराहट में हो तो एक जगह बैठ जाएँ और अपनी क्षमता के अनुसार सांसों को धीरे-धीरे लेने की कोशिश करें। जैसे कि सांस लेने में 10 सेकंड लगाएँ और सांस छोड़ने में भी 10 सेकंड लगाएँ और ऐसा कम से कम 10 बार करें। ऐसा करने पर मन तुरंत शांत हो जाएगा। साइंटिफिक रिसर्च बताती है कि धीरे से सांस लेना और धीरे से सांस छोड़ने से तनाव को तुरंत कम किया जा सकता है। इसका बहुत अधिक प्रभाव है और सांसों के द्वारा हम अपने शरीर को रिलैक्स कर सकते हैं और रिलैक्स करने से हमारी जो इम्यूनिटी है वो और बेहतर तरीके से काम कर सकती है। हमें अपने आसपास के लोगों से उचित दूरी बनाकर बातचीत करनी है, लेकिन कोरोना वायरस के ऊपर बातचीत ना करें, क्योंकि उसके ऊपर बातचीत करने से हमारे अंदर का जो डर है, जो चिंता है, वो बढ़ सकती है। हमें अपनी शारीरिक क्षमता के अनुसार व्यायाम करना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स का इस्तेमाल कम करें। अपनी पसंदीदा किताबें पढ़ें, संगीत सुनें। यदि आपको इंस्ट्रूमेंट बजाना आता है तो उसका आनंद लें। गिटार का, हारमोनियम का, तबले का, जो भी चीज़ आप जानते हैं जिसमें आपका कमांड है, आप उसका आनंद लें या उसको सीखें। यदि आपके पास गार्डन है तो उसमें पेड़ पौधों की अच्छे से देखभाल करें। इस तरीके से हम अपने तनाव को, अपने मन को शांत रख सकते हैं, जो इस समय की सबसे बड़ी जरूरत है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल का बटन जरूर दबाएँ ताकि आपको मेरे नए वीडियो की जानकारी समय-समय पर मिलती रहे और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।